इंदोर में कॉंग्रेस कारी करता उन्हें भास्पा सरकार के विरोध में हल्ला बोल प्रदर्शन किया प्रदर्शन किसानों के समस्यां को लेकर किया गया मध्यप्रदेश महिला कॉंग्रेस की महासचेव रीना बोरासी सेतिया ने सरकार पर निशाना सादते हुए कहा कि भाचपर सरकार में किसानों को उनकी फसल का सही दाम नहीं मिल रहा है सरकार किसानों को सोया बीन में हुए नुकसान का जल्द मुआवजा दे सेतिया ने शिवरा सरकार को किसान विरोधी बताया है सावेर विधान सवा छेत्र के शिप्रा चप्पे पर कॉंग्रेस ने किसानों के पक्ष में हल्ला बोल प्रदर्शन किया महिला कॉंग्रेस की महाससीव रीना बोरासी सेतिया ने बीजेपी सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा कि राज सरकार की ओर से किसानों की अंदेखी की जा रही है जिससे किसानों को भारी नुकसान का सामना करना पड़ रहा है रीना बुरासी सेतिया ने कहा कि किसानों की प्याज और लेसुन की फसल का सही राम नहीं मिल रहा है पाजार में जिस भाव में इस फसल की खरीदी हो रही है उसमें किसान की लागत भी नहीं निकल पा रही इसके चलते किसान अपनी फसल को नदी नाले में फैकने के लिए मजबूर है उन्होंने कहा किसानों की सोयाबीन की फसल भी खराब हो गई है सरकार से मांग है कि किसानों को फसल में हुए नुकसान का मुआज़ा दिया जाए इसको लेकर कॉंगेस कारेकरताओं ने प्रशासने का दिकारियों को राजिपाल के नाम ग्यापन सौफा जिसमें फसल के उचित कीमत के साथ सोयाबीन के नुकसान के मुआज़े की मांग की गई है Triول One Rabindranath Tagore University The pioneers in skill development With focus on creating industry ready professionals Join India's premier skill based university Rabindranath Tagore University आप देख रहे हैं दखल नियूज